आज मंत्री दरबार लगा, क्रिशी मंत्री लालचन कटारिया ने सुनवाई का रिकॉर्ड बना साती गुजरात के क्रिशी मंत्री के आरोपों का भी खंडन किया गया इयर पोर्ट देगी सीमाओं के बंधन से बेपरवाह टिडडी दल ने गुजरात की ओर कूच क्या किया सियासत गर्मा गई गुजरात के क्रिशी मंत्री ने राज्थान से आई टिडडी दल को लेकर कॉंग्रेस सरकार पर आरोप लगा दिया जिसका राज्थान के कृष्यमंत्री कटारिया ने शालिंता से खंडन किया PCC में पत्रकारों से बाचीत में कटारिया ने कहा कि टिड़ी दल पर नियंत्रों लगा पाना आसान काम नहीं है हमारे यहां पाकिस्तान से टिड़ी दल आते हैं हवाके रुख के अनुसार इनका मार्क तै होता है गुजरात के क्रिशी मंत्री को पता होना चाहिए कि यह मसला भारत सरकार का विषया है हमारे मुख्य मंत्री ने प्रधान मंत्री को इस संबंध में पत्र लिखा है मेरे ख्याल से मंत्री जी को ये पता नहीं है कि टिड़ी दल को समालने का काम भारत सरकार का है राध्यस्तान चुकि उससे प्रभावित है तो हमने लगातार भारत सरकार के अधिकारियों के साथ में इसको रोगने की भरपूर कोशिज करी है जितनी ताकत हम लगा सकते थे हमने उस ताकत के साथ में वरना तो ये पूरे देश को प्रोश कर जाती है आमेर SDM कोर्ट शिफ्टिंग प्रकरण की गुझ भी मंत्री दर्बार में सुनाई दी वकीलों ने शिफ्टिंग का विरोध करते हुए लालचंद कटारिया को ग्यापन सौपा जस्पर मंत्री कटारिया ने फोन पर जैपूर कलेक्टर जोगाराम से बात की वकीलों का है वो आमेर में SDM कारे लेके शिफ्टिंग का मामला है कुछ चीज वेवारिक भी है जो कलेक्टर साब को मैंने कही है कि पहले वहां वेवस्ता कराई जाए पार्किंग कहा रहेगी क्योंकि आमेर में जहां वो शिफ्ट कर रहे हैं वहीं तो तुरिजिमाले खड़े रहते हैं काईट भी खड़े रहते हैं हम लालचन कटारिया जी से मिलके हमने SDO कोट आमेर के बारे में उनसे परिचर्चा करी क्योंकि SDO कोट आमेर को आमेर शिफ्ट करने के आदेश कर दिया गया है आमेर की बोगली किस्तिति ऐसी है कि सिर्फ एक सो पिच्छान में पंचायते हैं अगर इन केसों को दर किनार करके आमेर बेजा गया तो सस्तायम सोलब नयाई कहां मिल पाएगा कहां 80 किलोमेटर दूर का व्यक्ती 120 किलोमेटर दूर जाकर के नयाई ले पाएगा इन सबी चीजों को देखना पड़ेगा और कलेक्टेट परिसर में ही उच्चित होगा कि सामेर एज़िम नयाईले को खुला जाए लालचंद कटारिया ने आज सुनवाई का भी रिकॉर्ड बनाया ताई समय से एक घंटे ज्यादा उन्होंने सुनवाई की सौ से जादा प्रकरण उनके सामने आए आज राजमंत्री सुभाश गर्ग को सुनवाई करने के लिए PCC आना था लेकिन वो भरतपूर से नहीं आ पाए PCC के आग्रह पर लालचंद कटारिया ने सुनवाई की फर्स्ट इंडिया न्यूस के लिए योगा इशु शेर्मा की रिपोर्ट